ये गाईज आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल टैक सर्वोदया ब्रदर्रस में आज हम आपको दिखाने लगवाले हैं कि आउक्जलरी बैटरी कहां लगी होती है और कैसे इस इसे को खोला जाता है कैसे चेक किया जाता है चलिए टाइम को वेच नहीं करते हैं स्टार्ट कर होती है और यह जो तीसरी बैटरी दो यहां पे लगी होती है यह जो हमारा बजाज शें तक स्टार्ट होता है तो किस त्रीके से खोजते हैं देक्ते हैं चलिए यह कहा ऱताएंगे आपको बता देशें यहां पर मझें dubbed एकॉती हैै just को लौते हैं हम कि अपने भी कभी खोला नहीं जाए यह सबसे पहले मैट को इपके हम यहां पर इस मैट में पुछ लॉक लगे हुए हैं यह देखिए तो यह कुछ लॉक लगे हैं इस मैट को असानी से यह लॉक को अटाते जाएं और यह देखेंगे तो यह देखिए बड़ी आसानी से आप इसको अटा सकते हैं दूसरी साइड हम दिखाते हैं इसमें तो यह जो है हमने इसको अना बड़े ही केरफ़ली निकालें यह आपके लॉक है यह तूटे ना इन पर ज्जादा तागत ना लगाए और केरफ़ली इस तरीके से आप इसको निकाले तो देखें हमने इसका जो है ऑक्जरी बैटरी का पार्ट निकाल दिया है अब आपको दिखाते हैं कि क क्रूब को खोलेंगे तो दोस्तों हमने तो दोस्तों तो हमना यह स्कूटर को खोल लिया है अब इसके नीचे यह देख रहे हैं यह हमारी ऑक्सिलरी बैटरी लगी हुई है इस बैटरी का जो काम होता है जो हमारा जो स्कूटर स्कूटर जो है स्टार्ट होता है इस ऑक्सिलरी बैटरी के थुरूई होता है अगर यह बैटरी हमार खराब हो जाती है तो हमारा जो स्कूटर बजाचे तक स्टार्ट नहीं होगा तो दोस्तों कभी भी आपको बैटरी का यह पार्ट खोल ला हो तो इस तरीके से बढ़ी असानी से खोल सकते हैं और बस थोड़ा सा केरफली खोलें ताकि लॉक ना खराब हो और तक और लगाते टाइम भी थोड़ा सा केरफली इसको लगा है यह तो आपको अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें शेयर करें हमें कॉमेंट करें और हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि हम आपको इस तरीके की वीडियो लाते रहें और ट टाइटा बाय बाय